रगुपति राघव राजाराम पतीत पावन सीताराम कोशल्या के प्यारे राम दशरत राज दुलारे राम बोलिये रगवंच मणी रगुकुल भूशन पतीत पावन प्रभुराम चंद्रजी महराज के भक्त जनू तुलसी दाश्ची कृत राम चरित मानस भगवान च्री राम चंद्रजी के जीवन का दर्शन है श्री हरी विष्णू ने प्रभु श्री राम जी के रूप में अफतरित होका मानभ जीवन को जीना सिखाया भक्तों और रावन के पापों का अंतकर मा धर्ती का भार भी हरा था तो ऐसे रगवंश मणी के हाथों किस किस का कल्यान हुआ आईए इस पावन कथा के माध्यम से मैं आपको उनके चर्णों की रज द्वारा भवसागर पार करने वाली नार अहिल्या की संगीत मैं कथा सुनाने जा रहा हूँ जिससे सुनने मात्र से आपके जनम जनम के बाप नश्ट हो जाएंगे तो एक बार फिल मेरे साथ बड़ी फ्रेम और शद्धा के साथ बोलिए बोलिए राम चंदर जी महराज की नार अहिल्या श्रापित नारे नार अहिल्या श्रापित नारे ग्रामा रामा रटती जाए कैसे रघुबर पार लगाए पावन गाथा तुमको सुनाए धरती विश्णों सनमुक आए हरी चर्णों में शीश नवाए रामण द्वारा मचाए गए आतंक से उसके द्वारा पहलाए गए पाप ताप संताप से त्रस्त होकर धरती मैया ने गौमाता का रूप बनाया और देवी देवताओं सहित श्री हरी विश्णों के चर्णों में पहुँच गई जाकर प्राठना करती है प्रभू आपका तो वचन है जब जब पापी बढ़ेंगे पाप बढ़ेगा सादू संतों का हनन होने लगेगा तब तब आप अवतार लेकर मुझ धरती पर प्रकट होंगे तो इस वार प्रभू देर क्यों लगा रहें कृपा कर मेरी विंती सुनी और शीगरी अवतरी थोकर मेरे पाप ताप संतापों का धरन कीजी प्रभू आपने मत्स अवत्यार में रिशी मनु को बचाया वरा अवतार में धरती को बचाया तो ऐसे ही मुझे बचाने कृपा कर अवतार धारन कीजी धरती विशनू सनमुक आई अर चर्नों में शीष नवाई भगवन अब अवतार धराओ मेरे संकट आन मिटाओ असरों के आतंक से मुझे को ए नारायन आप बचाये पावन गाता तुमको सुनाये पावन गाता तुमको सुनाये श्री हरी ने धाडस बंधवाया शीग्र हिलू अवतार बताया मा धरती के आहवान पर श्री हरी ने मा धरती को धाडस बंधवाया और वचंदिया हे धरती मा मैं शीग्र ही अयोध्या नगरी के माहराजा दश्रत के यहाँ पुत्र रूप में जन्म लूँगा और लीला करते हुए आपके सारे पावताप संतापों का हरण कर लूँगा यह सुनते हिए मा धरती और अन्य देवी देपतागन हरशाने लगे श्री हरी विश्नु की जैजेकार लगाने लगे अब समय आ गया था भक्तों भगवान श्री हरी विश्नु अपने सप्तम अवतार प्रभु राम का रूप भरण करे और धरती पर आकर अपनी लीला करते हुए धरती के पाप ताप संतापों का हरण करे तो आप भी मेरे साथ एक बार बड़े प्रेम से बोलिए बोलिए प्रभु श्री राम चंदर जी महाराज की श्री हरी ने डाढ़स बंधवाया शीग्रहिलू अवतार बताया नगरी आयोध्या दशरत के घर जनमुगा मैं रगुवर बनकर देविदेवता धरती के संग विश्नों की जैकार लगाए पावन गाथा तुमको सोनाए पावन गाथा तुमको सोनाए श्री हरी फिर लीला दिखलाए मात कोशल्या के गर्भ आए अपने दिये गए बचन के अनुसार श्री हरी विश्नों ने प्रभु राम के रूप में जनम लेने हेतू महराजा दशरत की पत्नी कोशल्या के गर्भ में अपना स्थान बनाया उचित समय पर प्रभु ने प्रकट होकर इस धर्ती को और धर्ती वासियों को अपना दर्शन देकर कृतार्थ कर दिया सारी नगरी अयोध्या जूम रही है नाच रही है गा रही है ठुमक ठुमक कर चलते जब बाल रूप में प्रभु अपनी लीलाएं करते तो पिता दशरत और माता कोशल्या मन ही मन हर्शाते मा कोशल्या डर रर जाती कि उनके पुत्र को कहीं नजर न लग जाए परन्तु उन्हें ग्यात नहीं था कि जो पुत्र उनके आंगन में बाल रूप में खेल रहा है ये तो साक्षार नारायन हरी हैं जग के पालन हा रहें जो इस धर्ती का कल्यान हरने तु अवरित हुए है श्री हरी फिर लीला दिखलाए मात कोशल्या के गर्भ आए नगरी आयोध्या पावन कीन है राम रूप अवतार थे लीन है ठुमक ठुमक चलते जब रगवर मात पिता मन मन हर शाए पावन गाथा तुमको सुनाए संग थे जन में तीन और भाई भरत लक्ष मन शत्रुघन भाई महराजा दश्रत की तीन रानिया थे कोशल्या कैकई और सुमित्रा कोशल्या के गर्भ से प्रभु राम ने जनम लिया थे सुमित्रा के दो पुत्र हुए लक्षमन और शत्रुघन तथा कैकई का एक पुत्र हुआ जिसका नाम था भरत चारों राजकुमार प्रांगन में खेलते कूटते शिक्षा ग्रहन करते धीरे धीरे युवावस्था में आगया। अयोध्यानगरी घी के दीव जला रही है। वो पालन करते जाएं पावन गाता तुम को सुनाएं। चारों भाई शिक्षा पाई लोट आयोध्या चारों आएं। चारों कुमार अयोध्यानगरी लोट आये हैं। और जैसा की मैंने कहा अयोध्यानगरी तो जूम रही है, नाच रही है, गा रही है, खुशिया मना रही है। चहु और खुशियों का वाता वरण है, माताएं अपने अपने पुत्रों से लाड लडा रही है। पिता के तो मानों पंखी लग गए हैं, उनकी प्रसनता का कोई ठिकाना नहीं। दान देते हैं, दक्षिना देते हैं, पुत्रों के हाथों सत्कर्म करवा रही है। कि तभी एक दिवस महराजा दशरत के महल में मुनी विश्वामित्र का आगमन होता है। मुनी विश्वामित्र के मुक पर विशाद है, क्रोध है, जिसे देखकर दशरत ची चिन्तित होते हैं, और गुरुवर से इसका कारण पूछते हैं। चारों भाई शिक्षा पाए, लोट आयोध्या चारों आए, नगर निवासी थे हर शाए, मात पिता तो मोद मनाए, उसी घड़ी फिर नगर आयोध्या, गुरुवर विश्वामित्र थे आए। पावन गाथा तुमको सुनाए। दशरत आदर से बुलवाए, आने का कारण थे पुछवाए। गुरुवर को आदर सही दशरत ने अपने सिंघासन पर बिठ लाया। पैर धुलवाए, अच्छे से भोजन करवाया। परन्तु गुरुवर के मुख का विशात देकर उनसे प्रश्न करते हैं। प्रभु बताईए आपको क्या कस्ठ है जो इतने ग्रोध में, इतने विशात में आप अयोध्या आए हैं। त ब्रश्रत को बताते हैं, दश्रत, तेरे राज्य में राक्षष हमें तंग करते हैं, हमारा यग्य भंग करते हैं, यग्य की अग्नी में मांस और हड़ीयां डालकर अप अवित्र करते हैं। इस हे तु तुम तुरंत राम और लक्ष्मन को मेरे साथ वनों में भेजो वो हमारे यग्यों की रक्षा करेंगे और असुरों का अंत करेंगे दश्रत सुन चिंतित हो जाते हैं कहते हैं ये तो अभी बालक है प्रभू मैं चलता हूँ सेना लेकर परन्तु तब मुनी वसिष्ट समझाते हैं कि राम का जन राक्षोंसों का अंत करने के लिए हो आए अथे इन्हें आदर सहित गुरु वर के संग जाने दीजी अव राम और लक्ष्मन गुरु विश्वामित्र के साथ वनों को आ गए है दशरत आदर से बुलवाए आने का कारण थे पुछवाए राक्ष स्याग्य को भंग है करते असुर हमें तो तंग है करते राम लखन मेरे संग भेजो गुरु वर यह आदेश सुनाए पावन गाथा तुमको सुनाए पावन गाथा तुमको सुनाए गुरु वर संग बन को थे आए ताड का राक्ष से मार गिराए वन में खूमते खूमते अचानक एक निर्जन स्थान आता है तब प्रभु राम पूछते हैं भगवन ये स्थान इतना निर्जन क्यों है तब गुरु वर बताते हैं पुत्र ये पापन ताड का राक्ष सी का स्थान है ये मनुशों का आहार करती है साभान रहना और इसका अंत करना तब प्रभु राम गुरु वर से कहते हैं प्रभु नियम के अनुसार इस्त्रीवद पाप है परन्तु गुरु वर कहते हैं कि ये श्त्री नहीं ये राक्ष सी है तब राक्ष सी ताड का अटहास करती हुई आती है और प्रभु राम के हाथों मारी जाती है ऐसे ही राम लक्षमन अनेक अनेक असुनों का अंत करते हैं और गुरु के यग्य की रक्षा करते हैं गुरुवर अब अत्यन्त प्रसन्न हैं वो चैन से पूजा अर्चना कर पाते हैं यग्य कर पाते हैं कि तभी उन्हें मिथिला नगरी आने का संदेश प्राप्त होता है अब राम लक्ष्वन और गुरु विश्वामित्री मिथिला नगरी की ओर चल रहे हैं गुरुवर संगवन में थे आए ताड का राक्ष सी मार गिराए असुरों का फिर अंत थकीना गुरुवर ने आशीश था दीना फिर गुरुवर के संग में दोनों देखो मिथिला नगरी जाएं पावन गाथा तुमको सुनाएं मारग में आश्रम इक आया देख चकित हो गईर घुराया मारग में एक वीरान उजार सा आश्रम देख राम और लक्षमन शकित हो जाते हैं गुरुवर से पूछने हैं प्रभू ये क्या माया है ये किसका आश्रम है कि तभी एक शिला पर उनकी द्रिष्टी पड़ती है जिससे राम नाम की धुनी प्रस्पुटित हो रही है इस पर गुरुवर बताते हैं कि ये श्राब पितनारी अहिल्या है इनके पति गौतम रिशी ने इने श्राब देकर पथथर की शिला में बदल दिया है सक्षिप्त कथा बताते हुए गुरु कहते हैं कि ये सब इंद्र के कारण हुआ है उसी ने छल से अहिल्या का सतीत्व हरन किया जिससे क्रोधित होकर गौतम रिशी ने इने श्राब दे दिया लेकिन मुक्ती का उबाय भी बताया के जब त्रेता युग में प्रभूश्री राम आएंगे तब उनके चरणों की रच से तुम्हारा कल्यान हो जाएगा इसलिए हे रगुवर अब इस श्रापित नारी को श्राब से मुक्त कराओ जाओ इसे अपनी चरण रच्छुआ कर भवसागर से पार कर दो मारग में आश्रम एक आया देख चकित हो गए रगुराया एक शिला फिर वहाँ पर देखी जो थी रामा रामा रटती पथर जप रहा राम नाम को राम लखन कुछ समझ न पाए पावन गाथा तुमको सुनाए पावन गाथा तुमको सुनाए ये है श्रापित नार अहिल्या रिशी गौतम के नार अहिल्या प्रभू श्री राम गुरू चर्णों में शीष नवाते हैं और कथा को विस्तार से सुनना चाते हैं तब गुरूवर बताते हैं के गौतम रिशी बहुत महान तपस्वी थी जिनके तब से इंद्र डरता थी और इनके तक को भंग करने है तू उसने कुटिल योजना बनाई जब गौतम रिशी गंगास्नान को चले गए तब उसने गौतम रिशी का रूप घरा और अहिल्या के आश्रम में चला गया और अहिल्या ने उन्हें पती जानकर उनके साथ पती धर्म का बालन किया जब गौतम रिशी आए उन्होंने इंद्र को अपने सुरूप में आश्रम के भीतर देखा तो क्रोधी थोकर अहिल्या को श्राप दे दिया और इंद्र वहां से भाग खड़ा हुआ परन्तु जब उन्हें अपनी भूल का एहसास हुआ कि गलती थो इंद्र की थी तब उन्होंने श्राप से मुफ्ति का उपाय भी बता दिया अब देर न करो पुत्र अपने चरणों की रज चुआ कर इस श्रापित नारी का उधार करो ये है श्रापित नार अहिल्या रिशी गोतम की नार अहिल्या इंद्र के हाथों धोखा खाई गोतम ने श्रापित करवाई श्राप के कारण नार अहिल्या देखो शिला में बदली जाए पावन का था तुमको सुनाए जाओ रगुवर चरण छुआओ इसको श्राप से मुक्त कराओ गुरुवर के चरणों में शीष नवाकर प्रभूश्री राम शिला रूपी अहिल्या के समक्ष जाती है जैसे है प्रभूश्री राम के चरण शिला पर पढ़ते हैं शिला नारी में बदल जाती है और अहिल्या राम राम जपती हुई खड़ी हो जाती है नतमस तक हो प्रभूश्री राम के चरणों में शीष नवाती है तथा उनका बार बार धन्यवात करती है कि उनकी चरण भूली से वो श्राप से मुक्त हुई और प्रभू से प्राप्ना करती है है प्रभू वो अपने पती के पास जाना चाती है तब प्रभु श्री राम उन्हें आशिरवाद देते हैं और सशरीर उनको अपने पती के पास मौचा देते हैं तो ऐसे ही भक्तूं यदि आप भी जीवन में समस्त सुख भोग कर अंत में वैकुंठ लोग प्राप्त करना चाते हैं तो प्रभु श्री राम के नाम का गुणगान करते रहिए इनकी चरण घूली से माथे चंदन तिलक लगाते हुए बोलिए बोलिए श्री राम चंदर जी महाराज के जाओ रगुवर चरण छुआओ इसको श्राप से मुक्त कराओ गुरुवर आग्या पालन कीन है चरण की रज से पार्थ कीन है इनी चरणों की पावन रज से आओ चंदन तिलक लगाए आओ चंदन तिलक लगाए आओ चंदन तिलक लगाए नगरी हो आयो ध्यासे रगुकुल सा घराना हो चरण हो राघव के जहां मेरा ठिकाना हो चरण हो राघव के जहां मेरा ठिकाना हो नगरी हो आयो ध्यासे रगुकुल सा घराना हो चरण हो राघव के जहां मेरा ठिकाना हो चरण हो राघव के जहां मेरा ठिकाना हो हो त्याग भरत जैसा सीता सीनारी हो लव कुश के जैसी संतान हमारी हो नगरी हो आयो ध्यासे रगुकुल सा घराना हो चरण हो राघव के जहां मेरा ठिकाना हो चरण हो राघव के जहां मेरा ठिकाना हो मेरे जीवन नए आहो प्रभु राम की वैया हो राम कृपा की सदा मेरे सिर पे छईया हो नगरी हो आयो ध्यासे रगुकुल सा घराना हो चरण हो राघव के जहां मेरा ठिकाना हो चरण हो राघव के जहां मेरा ठिकाना हो सरयो का किना राहो निर्मल चल धारा हो दर्ष मुझे भगवन हर घड़ी तुम्हारा हो दर्ष मुझे भगवन हर घड़ी तुम्हारा हो नगरे हो अयो ध्यासे रगुकुल सा घराना हो चरण हो राघव के जहां मेरा ठिकाना हो चरण हो राघव के जहां मेरा ठिकाना हो लक्षमर साभाई हो स्वामी तुम जैसा मेरा रघुराई हो स्वामी तुम जैसा मेरा रघुराई हो नगरे हो अयो ध्यासे रघुकुल सा घराना हो चरण हो राघव के जहां मेरा ठिकाना हो चरण हो राघव के जहां मेरा ठिकाना हो मंगल भवन अमंगल हारी द्रव उसो दसरत अजर बिहारी बोलिये दशरत नंदन रघुवर राम चंद्रजी महराज की विष्णू जी अवतार धार के विष्णू जी अवतार धार के स्रीला बड़ी दिखाते राम की कथा सुनाते भगतों राम की कथा सुनाते तुमकों राम की कथा सुनाते बोलो जै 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 श्री राम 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 चैत्र शुक्ल नविमी के दिवस भगवान श्री हरी विश्णु ने राम रूप में मा कौशल्या के गर्ब से जन्म लिया महराजा दर्शत की अन्य दो रानियों सुमित्रा ने लक्ष्मन और शत्रुगन तथा कैकई ने भरत को जन्म दिया समस्त संसार इन बालागों के दर्शन करने है तू व्याकुल है भक्तू दिन चैद्र शुक्ल नवमी का जब राम रूप में आई दशरत के महलों में थे बड़े उमंग रंग चाय गए जून आयो ध्यावासी दिन भागों वाला आया सुमित्रा के दो पुत्र एक कै कैने जाया गुरु वसिस्थ बुला के था फिर नाम करन करवाया कौशल्या के पुत्र राम के कै कई कभरत कहाया दो बालक थे सुमित्रा के लक्ष्मन और शत्रुगन लगे देवता करने इन सब के दिव्य दर्शन बाल लिलाए देख के भगतों फूले नहीं समाते राम की कथा सुनाते तुमको राम की कथा सुनाते बोलो जे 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 श्री राम चारू राज कुमर जब कुछ बड़े हुए रत्तों तब गुरु वसिस्ट की आश्रम में जाकर शिक्षा दिक्षा ग्रहन करने लगे शिक्षा प्राप्त कर जब महलों को आए तो मुनि विश्वमित्र राम और लक्ष्मन को अपने यग्य की रक्षा करने ही तूँ वनों को अपने साथ ले गए भकतों गुरु वर्जे लेकर शिक्षा सीखे थे अस्थ चलाने प्रवीड हुए विद्या में ये चारों बड़े सयाने गुरु पतनी अरुन्धती भी उन्हे चुमें बारं बारी जब लोट के आए आयोध्या सर जुकाए नर और नारी राज वेश में चारों गों तो लगते अती ही त्यारे थी तीनों माताए धन्य दशरत भी जाते वारे एक दिन राज महल में रिशी विश्व में त्रपधार दशरत को फिर दर्द सुनाया कुछ हरुकस्ट हमारे राम लखन को ले जाओं मैं राक्षस बड़े सताते राम की कथा सुनाते तुम को राम की कथा सुनाते बोलो जै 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 श्री राम मुने विश्वामित्र के यग्य की रक्षा करते गत्ते प्रभू श्री राम ने ताड का और सुभावू का हंत किया तथा मारीज को बिना फर का बान मारग कई योजन दूर ठेक दिया महराजा जनक के आवान पर मुने विश्वामित्र राम और लक्ष्मन के साथ मिथिला नगरी जा रहे है जहां मारग में प्रभू राम ने अहिल्या का उधार किया मारग में ताण का मारी शीराम ने बान चलाया धैत्यों को सबक सिखा के यग पूरण था करवाया फिर राम लखन दोनों को रिश्व जनक पुरी में लाए सीता का जहां सोयंबर थे बड़ बड़ राजा आए पिनाक तोड़ने वाली फिर तो राजन शर्त लगाई जो कोई तोड़े धनुच बोजनक पुरी का जवाई शिरी राम विश्णू अवतारी अदबुत रच दी माया अहिल्य को फिर पैर लगा कर शाप समूक्त कराया धनुष जहां रखा था शिव का उसी जगे आ जाते राम की कथा सुनाते भगतों राम की कथा सुनाते बोलो जै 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 श्री राम घनुष यग्य भंग कर प्रभु श्री राम ने सीता जी संग विवार अचाया और महराजा जनक की अन्य थीन पुत्रियां भी भरत शत्रुगन और लक्ष्मन के साथ ब्याही गई अब दश्रजी के मन में राम को राजा बनाने की लाल सा जागी परन्तु कहकई की कुटिल बुद्धी ने क्या चाल चली आईए सुनते हैं श्री राम ने धनुष उठाया एक पल में तोड़ जाला जनक नंदनी सीता ने डाली थी वर्माला पावन नगरी आयो ध्या सब जुमे नाचे गाएं चारों भाई फिर मिलकर थे चार दुलनिया लाएं जिसकी आस नहीं थी दिन ऐसा ही फिर आया मैं हो जाओ सन्या सीथा दशरत ने फरमाया राजा राम बना दू दशरत ने सलाह बनाई राजा मेरा भरत बनेगा कै कैन तांग अडाई राम चंद्र बनवासी होंगे दशरत आस बहाते राम की कथा सुनाते तुमको राम की कथा सुनाते कैकई ने अपने धरोहर में रखे दो वर्दानों में एक में भरत का राज्य और दूसरे में राम का बनवास मांगा राम जी वनों में आ गए हैं भरत राम जी को वापस लेने जाते हैं परन्तु ला नहीं पाते हैं सोन की चरण पादुका ही ले आते हैं प्रभु राम पंचवटी में क्या लीला कर रहे हैं आईए सुनते हैं जो लेख लिखे विधनाने वो डाल सके ना कोई अपने की ये क्या होता जो राम करे सो होई दशरत के महलों में फिर चा गई थी घोर उदासी थे राम लखन और सीता होके थे चले बनवोसी प्रेम भरत का उनको देखो वापस लाना पाया चरण पादुका लेकर वो फिर नगर आयो जा आया पूत्र बिचोह में दशरत भगतों चोड़ गए तन चोला बेबसी थी सबको दुख विपदा में मन था डोला पंचवती में कुटी बना के राम जी समय बिताते राम की कथा सुनाते भगतों राम की कथा सुनाते बोलो जै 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 श्री राम पंचवती में रावन की भेंच रूप नखा के नाकान लक्ष्मन जी ने काज दिये हैं रावन बदला लेने हैं तू सीता जी का हरण कर उने लंका ले जाता है उधर राम और लक्ष्मन सीता जी को खोस्ते खोस्ते किश्किंदा आते हैं जहां पर सुग्रीव से उनकी मैत्री होती है और हनुमान जी प्रभु मुद्री का लेकर लंका की ओर जा रहे हैं मोहित हुई रगवर पल थेशूप नखा वहां आई लक्ष्मन ने नाक काट दी बोलंका जा चिल्लाई फिर रावण ने चल करके सीता का हरण किया था रस्ते में अडा जटायू रावण ने काट दिया था सीता जी की खोज मेरा गवर लखन बड़ा दुख पाए शबरी की कुटिया में आकर प्रेम से बेर थे खाए सुगरिव से हुई मित्रता मिला हनुमत फिर प्यारा बाली को दंद दिया था उसे तीर फिर मारा मुंदर लेकर हनुमान जी लंका में उड़ जाते राम की कथा सुनाते भगतों राम की कथा सुनाते बोलो जै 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 श्री राम जै श्री राम का उद्धोश कर श्री हनुमान जी ने प्रभु मुदरि का मुख में डाली और सौयो जन सागर लांग गए लंकिनी कुमार लंका में प्रभेश किया रावन की सारी लंका जलाई और मासीता की चूड़ा मणी निशानी लेकर वापस आए भगतों प्रभु राम ने उन्हें हिर्दै से लगाया और भरत के संभाई बताया सुरसा और लंकिनी भी रस्ता रोक न पाए वाटिका में मैया सेता हनुमत को नजर थे आए मोद्रे का देकर हनुमत चर्णों में जुक गए जाके प्रभु राम जिले ने आए यूँ बोले शीश नवाके वाटिका थी कूब उजारी अक्षै कुमार संघारा ब्रम पाश में पंद गए जाकर रावन को ललकारा जब पूछ में आग लगी ना राम दूत घब राया रामण रह गया देखता सारी लंका को था जलाया छूडा मणी को लेके हनुमत लोट के वापिस आते राम की कथा सुनाते भगतों राम की कथा सुनाते सागर पर सेतु बांध राम से न लंका में आ पहुँची है लक्षमन और मेगनात आमने सामने हैं दोनों बल्चाली योद्धा हैं कि तभी छल से मेगनात ने लक्षमन जी को शक्ती मारी हनुमान जी दुरुद गती से उड़कर हिमाले पहुँचे और भूटी वाला परवत लाकर श्री लक्षमन जी के प्राणों की रक्षा करी भत्तू रगवर को चूड़ा मडे में सेता ही नजर थे आई सारा दल बल ले करके लंका पर करदी चड़ाई हो हनुमत जैसा सेवक फिर कौन सिवात से डरना ठा अंत निकट रावन का संग में कुटुम्ब को मरना इक इक करके मर गए योधा हो गई लंका खाली लखन लाल को लागी शक्ती शक्ती वो शक्ती शाली पवन वेग से उड कर दे को हनुमत बूटी लाए वैद सुशेन ते हाजिर बूटी से फिर प्राण बचाए विभिशन जी को छोड सभी फिर जंग में मारे जाते राम की कथा सुनाते भगतों राम की कथा सुनाते जब रामन का समस्त कुल नाश हो गया तब वो स्वयम प्रभु राम से युद्ध करने उनके सन्मुक आया कई दिन तक उन दोनों का युद्ध चला भक्तूं फिर विभिशन की युक्ती बताने पर प्रभु रामने रामन का अंत कर दिया सभी देवी देवता जैजेकार कर रहे हैं परन्तु घर के भेदी ने लंका ढादी है भक्तूं जब मर के बेटे भाई तो अंत में रावन आया फिर प्राण कहां थे तन में विभिशन ने बत लाया बाणों से गगन धका था युद दिन में रहता जारी विस युद को देख रही थी देवों की नगरी सारी रगुवर ने फिर रम अस्त्र रावन की ओर चलाया काट दिये दश शीश थे उसके धरति पे उसे गिराया उड़ गए थे फिर प्राण पखेरू लग रह थे जैकारे पापी का फिर अंत हुआ गिन गिन कर देती थे मारे घर का वेदी लंका ढाये सुनते तभी से आते राम की कथा सुनाते भगतों राम की कथा सुनाते बोलो जै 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 श्री राम रामण के मरने पर विवीशन जी आदर सहित सीता माता को लिया आए परंतु प्रभु राम ने उनकी अगनी परिक्षा लेकर सब को चौकाया परंतु ये प्रभु की लीला ही थी अब सब पुश्पक विमान में बैठकर अयोध्या आ गए जहां प्रभु श्री राम का राज्ति लख्वा और सारी नगरी जूमने नाचने गाने लगी सिता के अगनी परिक्षा धिर ले थी श्री राम ने वहां सब को था चौकाया श्री रगवर परमधाम ने कोई दोश नहीं सीता में ये अगनी देव समझाते कुश्पक विमान में चड़के सारे अयोध्याको आते सबसे अधिकते खुशी में जूमें भरत लाल जी भाई मुर्चित हो गए खुशी में भगतों खुशी न चुपी चुपाई पूलों की करदी वर शानगरी में दीप जलाए बन वास्ते काट के रगुवर आज आयोध्या आये राज भिशेक हुआ रगुवर का जै जै कार लगाते राम की कथा सुनाते सब को राम की कथा सुनाते बोलो जै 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 श्री राम प्रभुश्री राम माता जान की सहिद राज सिंघासन पर बैठे हुए है गुरों ने राज दिलक कर उन्हें आयोध्या नगरी का राजा घोशित किया हुआ है तीनो भाई चबर ढुरा रहे हैं माताएं आर्थी कर रहे हैं मंगल गान गा रहे हैं गुरुवर आशीश आशिरवाद दे रहे हैं अयोध्या के नगर निवासी घी के दीव जलाकर अपनी प्रसनता व्यक्त कर रहे हैं तीनो लोकों से पुश्मों की वर्षा हो रोई है देवी देवता भी ऐसा नैना भिनाम द्रिश देखकर अती प्रसन्न हो रहे हैं तो आप भी ऐसे दिश में खो जाईए भक्तों और मेरे साथ सच्च हृदै से बोलिए बोलिए राजा राम चंदर जी महाराज की कर अब सरने तिति सारे लग कंधर्व काना गाने रद्न आभूशन फिर वाटे भर पूरत सबी खजाने आदर सम्मान को पाके सब लोटे बारी बारी सिया राम के सेवक सचे मुस्काए रहे बलकारी ना हीरे और मोती चाहिए ना में वाके भूके हम सेवक हैं सिया राम के बस सेवा के भूके मेरे सत गुरु शिरी करण सिंग ने मुझे ज्यान सिखाया कमल सिंग रगवर की कोई माया जान न पाया राम नाम नित गाने वाले राम की किरपा पाते राम की कथा सुनाते भगतों राम की कथा सुनाते बूल जे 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 शी राम बुलुँँँँची जशीना बुलू जय जय जशी राँ गाम जय शी राँ गाम जय शी राँ चलो रे मनू आजिय योध्याधाम जगप्रगटे श्री राँ रगुनंदन श्री राँ चलो रे मनू आजिय योध्याधाम चलो रे मनू आजिय योध्याधाम जहां ब्यापक है आजिय योध्याधाम ब्रह्मने रन्जन जहां ब्यापक है ब्रह्मने रन्जन प्रक्टे है द्रग खंजन अंजन लखिलाजत जिन को कोटि किकाम चलो रे मनू आजिय योध्याधाम चलो रे मनू आजिय योध्याधाम सुन्दर राज महल की शोबाद सुन्दर राज महल की शोबाद सुन्दर राज महल की शोबाद चंचल जन्मा नसमन मोगा चंचल जन्मा नसमन मोगा जग च्छाएं रहो जग च्छाएं रहो सुभादी यत्तिकाम चलो रे मनू आजिय योध्याधाम चलो रे मनू आजिय योध्याधाम मात कोशिल्याद अंकन सोगे माति को सिल्या अंकन सोगे करुणा रस नभघन सुन्दर श्याम चलो रे मन आजि अयोध्या धा जगप्रगुटे श्री रामु रघुनंदनु श्री रामु चलो रे मन आजि अयोध्या राम जेशी रामु राम जेशी रामु चलो रे मन आजि अयोध्या जगप्रगुटे श्री रामु रघुनंदनु श्री रामु चलो रे मन आजि अयोध्या धा चलो रे मन आजि अयोध्या धा चलो रे मन आजि अयोध्या धा जहां ब्यापक है ब्रह्मने रंजन जहां ब्यापक है ब्रह्मने रंजन प्रक्टे है ध्रग खंजन अंजन लखिलाजत जिन को कोटि की काँ चलो रे मन आजि अयोध्या धा चलो रे मन आजि अयोध्या धा सुन्दर राज महल की शोबा सुन्दर राज महल की शोबा चंचल जनमा नसमन मोगा जग छाए रहो जग छाए रहो सुभा दी अतिकान चलो रे मन आजि अयोध्या धा चलो रे मन आजि अयोध्या धा मात कोशिल्या अंकन सोगे मात कोशिल्या अंकन सोगे मात कोशिल्या अंकन सोगे चंचल जनमेरो मन मोगे चन्चले अंजानी मेरो मन मोगे करुणा रस लभगन सुन्दर श्याम चलूरे मन आजे अयोध्याधा जगप्रगुटे श्री रामु रगुनंदनु श्री रामु चलूरे मन आजे अयोध्याधा चलूरे मन आजे अयोध्याधा चलो रे मने आजी आयो जाना ना जाने हो जाए कब इस जीवन की शाद अब भी वक्त है पगले तू भजले राम का ना ना जाने हो जाए कब इस जीवन की शाद अब भी वक्त है पगले तू भजले राम का ना अब भी वक्त है पगले तू भजले राम का ना अहम की माला पोड की प्राणी सब कुछ राम पे छोड के प्राणी हाथ जोड के कह दे सब तेरा है भगवान अब भी वक्त है पगले तू भजले राम का ना अब भी वक्त है पगले तू भजले राम का ना दो पल की है तेरी जिंदगानी क्यों करता है तू यो मन मानी तेरी मन मानी का सही होगा ना परणा अब भी वक्त है पगले तू भजले राम का ना अब भी वक्त है पगले तू भजले राम का ना सब कुछ यही पर रह जाएगा कर्म कले खाही कामाएगा इस सच्चाई को तू क्यों भूलता है नादान अब भी वक्त है पगले तू भजले राम का ना अब भी वक्त है पगले तू भजले राम का ना अब भी वक्त है पगले तू भजले राम का ना अब भी वक्त है पगले तू भजले राम का ना अब भी वक्त है अब भी वक्त है रजले राम का राम का ना च्च्च्च्च्च।